हेलो दोस्तों, राधे राधे, नमस्ते, प्रणाम। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे और बहुत बहुत अच्छे होंगे। ईश्वर आप सब लोगों को यूँ ही स्वस्थ रखे, मस्त रखे और आप सब अपने जीवन में यूँ ही आगे बढ़ते रहे, तरक्की करते रहे। यही ईश्वर से प्रार्थना है हमारी। तो हो चुकी है आज के इस ब्लॉग की शुरुआत और हमारे सभी प्यारे प्यारे दोस्तों को हमारा प्यार भरा गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हैं आप सब? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो सबसे पहले मैं सुबह सारा काम ख़त्म करने के बाद अपना वही जो डेली का रूटीन रहता है हमारा, तो मैं पूजा कर, करने आ गई हूँ मंदिर में और वेदू तो पीछे पीछे लगे ही रहते हैं क्योंकि मैं आरती करती हूँ तो उनको लगता है गाना बज रहा है और वो वहीं वहीं पर खड़े होकर डांस करते हैं। घंटी की आवाज़ सुन के उनको ऐसा ही लगता है कि गाना बज रहा है, चलो डांस कर लेते और हमारे मुँह की तरफ़ देखेंगे कि देखो मैं डांस कर रहा हूँ। और मैं छत पे आ जाती हूँ, जो कि आप लोग ने देखा होगा पिछली वीडियो में, हमारा यही रहता है, तुलसी वगैरह सब ऊपर हैं तो उनको जल देना होता है।
इसके बाद
और इसके बाद सुबह सुबह बंदर आ गए थे तो मैंने थोड़ा सा वीडियो शूट कर लिया था और वेदू बंदर को देख देख के बहुत खुश हो रहे थे इसलिए। और सुबह की ना सॉरी शाम की रोटियाँ रखी थी तो इनको दे दिया था बंदर को, तो ये ना देख देख के बड़े खुश हो रहे थे। और उसके बाद आ जाती हूँ मैं अपने रसोई में। तो सुबह सुबह बता देती हूँ मैं क्या बनाने जा रही हूँ। नाश्ता हमारा हो गया था। इसके बाद ये जो आप लोग देख रहे थे चावल थे और उड़द की दाल थी, इनको भिगो के रात को साफ़ करके रख दिया था पीस के। और इसके बाद मूंगफली रखी थी तो मैं उसको भूना है और मिर्ची भी उसमें डाल दिया था और लहसुन भी डाल दिया था, तो और तीनों साथ में ही भुन गए हैं और इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। और जो ये उड़द की दाल और चावल थे इनको पीस के बैटर बना के रख दिया था शाम को, तो ये अच्छे से फूल गया है। और इसके बाद गैस पे चढ़ा देते हैं एक बड़ा सा भगोना और पानी गर्म होने रख देते हैं। तो चलिए है, मैं बताती हूँ कि मैं क्या बना रही हूँ। तो इडली मेकर है ये और मैं बना रही हूँ इडलियाँ। तो चलिए फटाफट से इसमें भर देते हैं सारे बैटर को अच्छे से। मैंने रिफाइन लगा दिया था, रिफाइन ऑयल जो होता है तो इससे क्या होगा ना, इडलियाँ बाद में जब हम लोग निकालेंगे ना तो ये ना चिपकेंगे नहीं, इसलिए पहले इसमें रिफाइंड लगा दिया था। और इसके बाद आप बैटर इसमें भर देते हैं और लगा के फिर रख देंगे इसको।
और इसमें इतना भरना है कि मतलब बाहर ना निकले, बाहर निकलेगा फिर अच्छे से गोल इडली नहीं निकलेगी हमारी। जब हम मतलब इडली पक जाएँगी उसके बाद। तो चलिए रख देते हैं, हमारा पानी तो मतलब खौलने लगा है, इसके बाद रख दिया है मैंने भगोना में और इसको इडली मेकर को, इडली मेकर वैसे भी आते हैं आजकल, ये ना पहले का है हमारे घर में, तो इसलिए इसको भगोने में रखना पड़ता है, जो बड़ा भगोना रहता है उसमें। तो थोड़ी देर के बाद, लगभग दस मिनट के बाद हमने खोल के देखा है और अब इसको ना चाकू से चेक कर लेंगे कि इसमें चिपक तो नहीं रही है। अगर चिपकेंगी तो फिर नहीं आ, मतलब हम समझ जाएँगे कि ये नहीं पकी है। तो पक गई हैं। इसके बाद मैंने उसको निकाल के रख दिया है इडली मेकर को। और ये मिर्च और लहसुन मूंगफली वगैरह है, इसको जार में डाल के पीस लेते हैं। और ये जो इडलियाँ हैं तब तक इधर ठंडी हो जाएगी। अभी तो गरम-गरम है ना, तो निकालेंगे तो हाँ हाथ जलने का डर रहता है ना, इसलिए। और यहाँ पर मैंने ये इमली का पानी भिगो के रख दिया था, इमली अच्छे से छान लिया था इमली के पानी को, तो उसी को डाल के और पीस लिया है जार में। और इसके बाद ये भी ठंडी हो गई है, निकाल के रख देते हैं इनको। और ये बहुत ही अच्छे से पक गई हैं, इसलिए आराम से देखो निकलती चली जा रही हैं। कुछ भी नहीं करना है कि इनको निकलेंगी नहीं, चिपकेगी नहीं, आ, मतलब चिपकेगी इसमें तो कुछ भी नहीं हो रहा, अच्छे से आराम से निकल के आ रही हैं। ये देख लीजिए आप लोग। और इतनी बढ़िया सॉफ्ट बनी है, वाइट वाइट, क्योंकि दाल और चावल अच्छे से धुले थे ना, इसलिए बढ़िया वाइट कलर की आ, कलर आ रहा है इसमें और एकदम सॉफ्ट बनी थी। और ये देख लीजिए, मैं थोड़ा सा आप लोगों को तोड़ के अभी दिखा दूँगी, तो देखते रहिएगा आप, पूरा video ज़रूर वॉच करिएगा। अगर video अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करा करें। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, लाइक कर दिया करें, देख तो लेते हैं पर लाइक कमेंट नहीं करते हैं, और शेयर भी कर दिया करें। और इसके बाद मैंने दोबारा भी जा उसमें भर दिया है इडली मेकर में और बैटर को, और रख दिया है। और इधर तब तक बना लेते हैं मूंगफली की चटनी। यहाँ पे तेल गरम होने के लिए रख दिया है और इसके बाद हमारी छत पे ही लगे हैं कड़ी पत्ता, तो तोड़ लाई थी कड़ी पत्ता और राई और सूखी जो मिर्च होती है उसका तड़का लगा देंगे। और इसके बाद जो मूंगफली पीस के रखा है ना, उसका पेस्ट बना लिया था, तो इसको भी आप इसी में छोड़ देंगे। और हमें तो बहुत पसंद है इडली, और आप लोग कमेंट में बताइएगा आप लोगों को पसंद है या फिर नहीं पसंद है, और कमेंट करके बताइएगा आप लोग। और आप लोग video देखते हैं उसके लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप लोग इतना अपना टाइम निकाल के हमारा video देखते हैं।
डाल देती हूँ पानी और डाल देती हूँ अपने टेस्ट के अनुसार नमक थोड़ा सा जैसे कि आप लोगों को खाना है वैसे आप डाल सकते हैं। तो चलिए बना लेते हैं फटाफट से। इसको बनाने में टाइम नहीं लगता है क्योंकि बस एक ही उबाल आएगा और आप बंद कर देंगे गैस को। तो ये video है बुधवार का और आप सब लोगों को देखने को मिलेगा शुक्रवार को क्योंकि इसको एडिट भी करना पड़ेगा ना इसलिए तो आप लोग थोड़ा सा इंतज़ार कर लीजिएगा। और आप लोग हमारा video देखते हैं, कमेंट करते हैं और मैं पढ़ती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और इसके बाद जो हमने दोबारा रखा था तो ये भी हमारे अच्छे से पक गई हैं। अभी चेक करके देख लेती हूँ कि पक गई है या नहीं पक गई हैं। तो पक गई हैं क्योंकि चिपक नहीं रही हैं। चलिए इनको भी बाहर निकाल लेते हैं। अभी गर्म है ना आ, मेकर इसलिए तो इसको बाहर निकाल के रख देंगे। तब तक इधर देख लीजिए हमारा उबाल आ गया है जो मूंगफली की चटनी बनाई है हमने उसमें। और इधर जब तक थोड़े से बहुत बर्तन हैं इधर मैंने साफ़ कर लिए हैं और इधर ये तब तक ठंडा हो रहा है। चलिए। और ये देख लीजिए इडलियाँ हमारी सारी बन गई हैं और चटनी भी मैंने अलग निकाल के रख दी है क्योंकि बर्तन सारे मैंने धुल लिए हैं जो थे। इधर खाना भी बन रहा था, अपना काम भी करते जा रहे थे और ये प्लेट लगा दी है। तो आ जाइए दोस्तों, आप लोग भी खा लीजिए आके। और ये ना गणपति विसर्जन का है तो ये बाहर गए थे तो इन्होंने video थोड़ा शूट कर लिया है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को video अच्छा लगा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आप सबसे अगले video में, तब तक के लिए आप सबको हमारा प्यार भरा नमस्कार। राधे राधे, गणपति बप्पा मोरया।